वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में बजट पेश किया, लेकिन जनता की उम्मीदें पूरी नहीं हो सकी। न ही मिडिल क्लास को टैक्स राहत मिली और न ही गरीबों के लिए जन कल्याणकारी योजनाओं के लिए ज्यादा कुछ किया गया। बजट पर बहुजन समाज पार्टी के सुप्रीमो Mayawati ने भी प्रतिक्रिया देते हुए निराशा जताई है। Mayawati ने ट्विटर पर लिखा है, संसद में आज पेश केंद्र सरकार का बजट पहले मंदी व वर्तमान में कोरोना प्रकोप से पीड़ित देश की बिगड़ी अर्थव्यवस्था को संभालने तथा यहाँ की अति गरीबी, बेरोजगारी व महंगाई आदि की राष्ट्रीय समस्या को क्या दूर कर पाएगा। इन्हीं आधार पर सरकार के कार्यकलापों व इस बजट को भी आंका जाएगा। देश की करोड़ों गरीब, किसान व मेहनतकश जनता केंद्र व राज्य सरकारों के अनेकों प्रकार के लुभावने वायदे, खोखले दावे व आश्वासनों आदि से काफी थक चुकी है तथा उनका जीवन लगातार त्रस्त है। सरकार अपने वायदों को जमीनी हकीकत में लागू करे तो ये बेहतर होगा। Tejashwi Yadav ने कहा कि ये देश बेचने वाला बजट है। यह बजट नहीं, सरकारी प्रतिष्ठानों व संपत्तियों को बेचने की सेल थी। Rail, railway station, airport, Lal Qila, BSNL, LIC बेचने के बाद ये बजट नहीं बल्कि अब बैंक, बंदरगाह, बिजली लाइनें, राष्ट्रीय सड़कें, स्टेडियम, तेल की पाइपलाइन से लेकर वेयर हाउस बेचने का भाजपाई निश्चय है। Kanhaiya Kumar ने बजट पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि बजट ऐसा पेश किया कि मानो देश में बिकवाली का बम्पर मेगा सेल ऑफर चल रहा हो। पता नहीं सरकार चला रहे हैं कि हर एक माल की दुकान। कुल मिलाकर जनता को ज्यादा राहत नहीं मिली है। बजट को लेकर लोग सोशल मीडिया पर नाराजगी जाहिर कर रहे हैं।